अब ये तो सोशल मीडिया के माध्यम से ही पता चला है, मेरे को अभी कोई सूचना पत्र नहीं मिला है। मैं अपने आप को अभी भी कांग्रेस पार्टी का छोटा सा कार्यकर्ता समझ रहा हूँ। तो मेरा ये प्रयास है कि कांग्रेस की सरकार बने, कमलनाथ जी या मुख्यमंत्री बने। वो उमराव सिंह जी मौर्य साहब कलोता समाज से आते हैं, मैं भी कलोता समाज से हूँ, और उन्होंने भी एक जब भारतीय जनता पार्टी में था तब उन्होंने कोई अपील करी होगी, भाषण दिया होगा, और मैं भी कांग्रेस का अभी भी अपने आप को कांग्रेस का कार्यकर्ता मान रहा हूँ। अब ये तो चुनाव के बाद तीन तारीख को पता चलेगा कि उमराव सिंह जी की बात को ज़्यादा ध्यान दिया है जनता ने कि मेरी बात पे ज़्यादा ध्यान दिया है जनता ने। यहाँ तक कि जब मेरे गांव में दौरा था, उस दौरे की भी मेरे को सूचना नहीं थी। या जिस प्रकार से पार्टी के प्रचार प्रसार में होर्डिंग बैनर में जहाँ नेताओं के वो फोटो लगते हैं, उसमें भी मेरा कोई फ़ोटो नहीं था। ना उन्होंने चुनाव से शुरू से लेकर आज तक न कोई बात करी, ना मुझको बुलाया, ना कोई जवाबदारी दी।
जय रघुनाथ जी की साहब, अलग अलग विधानसभा क्षेत्र में जाई के आपके सबके वहाँ विधानसभा क्षेत्र में कई माहौल रियो, राजनीति यो अपन ने आखा चुनाव आपके बताया, अबे वोट भी पड़ी गया है। उम्मीदवार उन जितना था चुनाव में विनका सबका भविष्य उन पेटी में, पेटी के माए मशीन का माए बंद भी हो गया। अब परिणाम आएगा विका पहले एक नयो दौर शुरू हुआ, नेताजी उनके पार्टी से बाहर निकालने को दौर, अलग अलग तरह का आरोप लगी रहा है। अपन हाल बैठा हाँ देपालपुर विधानसभा क्षेत्र वाला मोती सिंह जी पटेल साहब कांग्रेस का नेताजी रिया है और इंदौर दुग्ध संघ का अध्यक्ष है, इनका अलावा किसान नेता है। इनका साथ भी पार्टी ने थोड़ा दिन, दो चार दिन पहला इनके भी एक इनाम दियो पार्टी से निष्कासन को। जाना कई माहौल रियो, कई बात रही और इनने नेताजी उनका, अपनी पार्टी का नेताजी उनका आगे कई बात रखी। जय रघुनाथ जी साहब।
जय राम जी की।
मानो आपसे सबसे पहलो सवाल ये रहेगा, कांग्रेस पार्टी ने कणी बात को इनाम दियो?
अब ये तो सोशल मीडिया के माध्यम से ही पता चला है, मेरे को अभी कोई सूचना पत्र नहीं मिला है। मैं अपने आप को अभी भी कांग्रेस पार्टी का छोटा सा कार्यकर्ता समझ रहा हूँ। देपालपुर विधानसभा के जो हमारे प्रत्याशी थे, उन्होंने मेरे को कोई भी जरा सा भी कोई काम नहीं बताया। मैंने हमारे पार्टी के वरिष्ठ नेता आदरणीय कमलनाथ जी, दिग्विजय सिंह जी और हमारे इंदौर जिला कांग्रेस के अध्यक्ष जी को सबको अवगत करा दिया था कि मैं देपालपुर विधानसभा छोड़कर राव विधानसभा और पाँच नंबर विधानसभा में कांग्रेस पार्टी के लिए कार्य कर रहा हूँ, और मैंने वहाँ दोनों विधानसभा में कार्य किया और वो दोनों विधानसभा कांग्रेस चुनाव जीत रही है।
एक एक वीडियो भी चुनाव का दौरान को आपके सामने आया था, जब आप शायद प्रियंका गांधी जी की सभा का दौरान भी लोगों को संबोधित कर ही रहा था। इसके अलावा वहाँ प्रचार करता हुआ कांग्रेस पार्टी को और भी वीडियो आपका सामने आया था।
मेरा हमेशा यही प्रयास रहा है, क्योंकि कांग्रेस पार्टी के और माननीय हमारे पूर्व मुख्यमंत्री कमलनाथ जी ने मुझे इंदौर दुग्ध संघ का अध्यक्ष बनवाया था। तो मेरा ये प्रयास है कि कांग्रेस की सरकार बने, कमलनाथ जी या मुख्यमंत्री बने। उसके लिए मैंने इंदौर दुग्ध संघ कार्य क्षेत्र में समस्त आने वाली विधानसभाओं में भी हमारे जनप्रतिनिधियों से निवेदन करा था, उनसे अपील करी थी।
और बात रही इंदौर पाँच नंबर विधानसभा की, तो मैंने वहाँ ज़्यादा समय दिया है। उस दिन प्रियंका गांधी जी की सभा हुई थी और उसी मंच से मैंने कांग्रेस के कार्यकर्ताओं से ये अपील करी थी कि अगर हम अपना बूथ जीत जाएंगे, अपना पोलिंग जीत जाएंगे, तो ये मान के चलो हम विधानसभा जीत जाएंगे।
अच्छा, जैसे अपन यहाँ हाल भील बड़ोली गांव में बैठा हैं, तो भील बड़ोली की पोलिंग का बारे में भी किया जाए कि यह पोलिंग कदी कांग्रेस हारी भी नहीं, और यही सब आपने आह्वान किया था प्रियंका गांधी जी की सभा का मंच से भी यही बात बताई थी कि सब अपनी अपनी पोलिंग कदी आप जीती जाओ। तो ठीक अणित तरीका की बात एक सामने आई थी उमराव सिंह जी साहब का जरिए भी, वी भी दुग्ध संघ का अध्यक्ष रिया, किसान नेता रिया है। विनने विनको भी एक वीडियो सामने आया तो थोड़ा दिन पहला विनने कलोता समाज की एक मीटिंग में बात धरी थी कि सब अगर सगला जना थोड़ा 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 वोट काटेगा तो भाजपा वणी वोट में जीती सके, चुनाव जीती सके। कलोता समाज को मूड कही है, उनकी बात मानी कि आपकी बात मानी?
अब ये तो देखो मतदाता स्वतंत्र है। उमराव सिंह जी मौर्य साहब कलोता समाज से आते हैं, मैं भी कलोता समाज से हूँ, और उन्होंने भी एक जब भारतीय जनता पार्टी में था तब उन्होंने कोई अपील करी होगी, भाषण दिया होगा, और मैं भी कांग्रेस का अभी भी अपने आप को कांग्रेस का कार्यकर्ता मान रहा हूँ, और मैंने भी समस्त कांग्रेस परिवार से ये अपील करी थी। और मैंने सिर्फ देपालपुर विधानसभा नहीं, मैंने तो पूरे जब इंदौर की बात आ रही थी नौ विधानसभा के हमारे कांग्रेस परिवार के सदस्यों से ही निवेदन करा था कि हम अपना अपना पोलिंग जीत लें, अगर हम अपना पोलिंग जीत लेंगे तो निश्चित ही इंदौर की नौ की नौ विधानसभा जीतेंगे, कमलनाथ जी मुख्यमंत्री बनेंगे। अब बात रही समाज की या जनता की, किसको किन्होंने माना या नहीं माना, सब स्वतंत्र है। हमारा काम है वोट मांगने का, अपील करने का। अब ये तो चुनाव के बाद तीन तारीख को पता चलेगा कि उमराव सिंह जी की बात को ज़्यादा ध्यान दिया है जनता ने कि मेरी बात पे ज़्यादा ध्यान दिया है जनता ने।
अच्छा, एक चीज़ यार, जब जैसे निष्कासन वालो जो फैसलो हुए पार्टी को और जो भी यहाँ से रिपोर्ट गई, जिलाध्यक्ष जी, जिलाध्यक्ष जी है, कमलनाथ जी है, दिग्विजय सिंह जी, इनसे बात तो हुई है कि आपकी कि भाई आपने अपनी बात तो रखी है ना इनके सामने?
अभी मेरे को कोई सूचना नहीं मिली, कोई नोटिस नहीं मिला, सोशल मीडिया के माध्यम से पता चला है। पर मैंने बीच बीच में चुनाव में हमारे माननीय दिग्विजय सिंह जी, कमलनाथ जी और सबसे मेरी बात होती रही और उनको मैंने अवगत करा दिया था कि देपालपुर विधानसभा के प्रत्याशी ने मुझे किसी भी प्रकार से, यहाँ तक कि जब मेरे गांव में दौरा था उस दौरे की मेरे को सूचना नहीं थी, या जिस प्रकार से पार्टी के प्रचार प्रसार में होर्डिंग बैनर में जहाँ नेताओं के वो फोटो लगते हैं उसमें भी मेरा कोई फ़ोटो नहीं था, ना उन्होंने चुनाव से शुरू से लेकर आज तक न कोई बात करी, ना मुझको बुलाया, ना कोई जवाबदारी दी। इसलिए ये मेरा फ़र्ज बनता था कि मैं कांग्रेस पार्टी का छोटा सा कार्यकर्ता हूँ, इसलिए मैंने राव विधानसभा में और पांच विधानसभा में अधिक मेहनत करी और बाकी जगह भी अन्य क्षेत्र में भी जहाँ मेरे से बना मैंने कांग्रेस पार्टी के जिताने के लिए कार्य किया।
आप क्षेत्र का बड़ा किसान नेता रिया, राव की भी अपन बात करी रहे हैं, पाँच नंबर की बात करी रहे हैं, ओवरऑल इंदौर जिला या मध्य प्रदेश का लेवल पे अपन देखा तो राजनीतिक लिहाज से आकलन कहीं नहीं।
प्रदेश की जनता निश्चित रूप से इस बार बदलाव की ओर देख रही है। पिछले लगभग साढ़े अट्ठारह वर्षों से भारतीय जनता पार्टी की सरकार है प्रदेश में और जनता ने ये मन बना लिया था कि हमको इस बार कमलनाथ जी को मुख्यमंत्री बनाना है, कांग्रेस की सरकार बनाना है। आम जन मानस में ये बिल्कुल माहौल था और ये तीन तारीख को हमको पता भी चलेगा कि कांग्रेस की सरकार और कमलनाथ जी के नेतृत्व में प्रदेश में सरकार बन रही है।
तो ये था सब मोती सिंह जी पटेल साहब, इनकी बात आपने सुनी। बात कदी जची वे तो कमेंट में जय रघुनाथ जी के लिखनो बिल्कुल भी मत भूलजो।